हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संध्या, स्वागत है आपका shail ki rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी, तो वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। I hope आपको जरूर पसंद आएगा। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं।
आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स palak की बहुत ही शानदार रेसिपी, बिल्कुल dhaba स्टाइल में आपको काफ़ी पसंद आएगी और बनाना बहुत इजी है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ मैंने लिए हैं फ्रेंड्स palak, तो मैंने दो बंडल palak लिए हैं, मतलब दो जूड़ी जो आता है ना, तो दो बंडल मैंने palak को लेके और उसे मैंने उसका जो जड़ रहता है उसे काट के और पानी में डाल दिया है ताकि ना अच्छे से palak जो है वो धुल जाए। तो एक बार काटने से पहले धो लेंगे, फिर बाद में दोबारा धो लेंगे। और यहाँ मैंने लिए हैं एक कटोरी चना दाल, तो मैंने एक कटोरी चना दाल भिगो दिया था रात में ही फूलने के लिए, तो ये एकदम अच्छे से फूल गया है। आप तीन चार घंटे के लिए भी छोड़ देंगे ना, स्टार्टिंग में थोड़ा सा गर्म पानी में डालिएगा तो जल्दी से मतलब जो दाल है वो फूल जाएगा, लेकिन तीन चार घंटा चना दाल लग जाता है फूलने में। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि palak को अच्छे से हम धो लेंगे। तो जब भी आप कोई भी साग या भाजी बनाएं तो अच्छे से धो लें, क्योंकि इसमें ना बहुत से बालू मिट्टी रहते हैं, तो ये धोना मतलब ज़रूरी है अच्छे से। तो इसे मैं पहले एक एक करके अच्छे से धो लेती हूँ, फिर कट करने के बाद में इसे मैं दो बार और धोऊँगी। तो एक एक पत्ता हम ऐसे हाथ में लेते जाएंगे ताकि अगर कोई इसमें घास वगैरह हो तो हमें दिख जाए और उसे हम बाहर कर देंगे, या जो ख़राब पत्ता हो उसे हम बाहर कर देंगे। तो चलिए पहले तो हम palak को धो लेते हैं अच्छे से और उसके बाद इसे हम कट कर लेंगे। तो कट हमें बड़ा-बड़ा करना है क्योंकि इसे हमें पीसना है, तो इसीलिए आप बड़ा-बड़ा भी काट सकते हैं। तो पहले मैं एक एक पत्ता अच्छे से पहले धो लेती हूँ पूरा और उसके बाद इसे काट के और फिर दो बार धो लूँगी। तो यहाँ मैं काट के दो बार धो ली हूँ इसे अच्छे से और ऐसे मैंने छन्नी के ऊपर रखा है ताकि इसका एक्स्ट्रा पानी पूरा निकल जाए। तो बड़ा-बड़ा मैंने काटा है। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स कि एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई की जगह आप कुछ भी बर्तन ले सकते हैं बड़े साइज का, और उसमें पूरा जो palak है उसे हमें डाल देना है। इस तरह से पहले पूरा palak डाल देंगे और इसमें हम कम से कम डेढ़ दो गिलास पानी, छोटे गिलास से, अगर बड़ा गिलास है तो एक गिलास पानी डाल के और इसे हम गैस के ऊपर चढ़ा देंगे। थोड़ा सा palak को हमें सॉफ्ट करना है, एकदम ज़्यादा नहीं पकाना है। तो आपको मैं दिखा दूंगी कि कितना हमें इसे पकाना है। तो मैं यहाँ कटोरी से पानी डाल रही हूँ, आप गिलास से भी डाल सकते हैं। तो दो कटोरी पानी मैंने डाला।
तो इस तरह से तीन चार कटोरी पानी डालेंगे, ज़्यादा भर के हमें नहीं डालना है। तो तीन कटोरी पानी मैंने डाल दिया। अब एक कढ़ाई और लेंगे, इसमें डाल देंगे हम चना दाल। तो चना दाल को भी मैंने अच्छे से धो लिया है, तो चना दाल डाल देंगे। अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो एक कटोरी चना दाल के लिए यहाँ हम दो कटोरी पानी डाल देंगे। और इसके बाद इसमें हम डालेंगे नमक और हल्दी, बस इतना ही हमें डालना है। आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाला और आधी चम्मच नमक डाला। अब दोनों को हम चढ़ा देंगे। तो मैंने दोनों बर्नर के ऊपर में ऐसे चढ़ा देती हूँ। एक तरफ हम दाल को पकने देंगे और एक तरफ हम पालक को पकने देंगे। तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेंगे। तो इसे भी मैंने कवर कर दिया। दोनों हमारा पक रहा है। अब चलिए हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो ये देखिए पालक हमारा पक चुका है। तो इतना ही हमें पालक को सॉफ्ट करना है, इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। तो अब इसे हम ठंडा होने देंगे, इसके बाद ही पीसेंगे। इधर हमारा दाल है वो भी पक चुका है। तो ये देखिए आपको दिखाती हूँ मैं हाथ से। तो ये देखिए दाल भी हमारा पक चुका है। और बाकी थोड़ा मोड़ा जो है ना वो जब हम पालक में डालेंगे तो ये और अच्छे से दाल जो है गल जाएगी। तो इतना ही हमें दाल को भी रखना है। तो चलिए अब आगे की तैयारी हम आपको मैं दिखा देती हूँ कि मैंने क्या-क्या किया है। तो ये देखिए यहाँ मैंने प्याज लिया है। तो एक प्याज बड़े साइज़ का मैंने लंबे आकार में काटा है और एक मैंने छोटे आकार में काटा है। तो एक तो हम अभी पालक बनाते समय यूज़ करेंगे और एक हम तड़के के लिए जो लंबे आकार का प्याज है ना उसे हमें तड़के के लिए लेना है। यहाँ हरी मिर्च लिया है, लहसुन अदरक लिया है और लहसुन अदरक को मैंने इधर कद्दूकस करके लिया है। तो जो ये लहसुन अदरक है ना जो बारीक काटा है मैंने वो तड़के के लिए है। और एक कटोरी टमाटर लिया है छोटे साइज में कट करके और एक कटोरी बड़े साइज में कट करके लिया है। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स कि एक मिक्सी जार लेंगे और इधर पालक जो है वो ठंडा हो गया है तो पालक को हमें मिक्सी जार में डाल देना है। पानी नहीं डालेंगे, बस पालक को हमें डाल देना है और इसके बाद इसे हमें पीस लेना है। तो पीसने का मतलब है आपको इसे मोटा दरदरा पीसना है, ये नहीं कि एकदम मतलब फाइन मत पीसिएगा, थोड़ा इसे दरदरा रखिएगा ताकि पता चल सके कि ये palak ki recipe है। एकदम फाइन पीस देंगे ना तो पता भी नहीं चलेगा कि ये पालक है या और कोई भाजी है, इसलिए थोड़ा सा दरदरा रखिएगा इसे। एक दो बार दो बार चलाएंगे, एक बार जैसे चलाइएगा मिक्सी फिर बंद कर दीजिएगा और दूसरे बार में ये दरदरा सा हो जाता है। तो चलिए मैं इसे आपको पीस के दिखाती हूँ। और जो पानी है ना, पालक वाला पानी, दाल वाला पानी, ये सब पानी हम यूज करेंगे, इसे हमें फेंकना नहीं है, इसलिए मैंने ढक दिया पालक वाला पानी को। और ये देखिए मैंने पीस लिया। तो इस तरह से दरदरा पीसना है आपको, एकदम फाइन नहीं पीसा है मैंने। तो ये हमारा पीस कर तैयार हो गया। अब चलिए हम फटाफट से palak ki recipe banate hain फ्रेंड्स। इस palak ki recipe इतनी आसान रेसिपी है कि मैं आपको क्या बताऊं, बहुत जल्दी झटपट बनकर तैयार हो जाती है और बहुत डिफरेंट है। पालक आलू की सब्ज़ी तो आप कई बार बनाए होंगे, एक बार आप चना दाल और पालक को इस तरह से बनाकर देखिएगा। तब चना दाल को मैं एक प्लेट में निकाल ले रही हूँ ऐसे, और जो पानी है ना उसे भी हम ढक के रख देंगे, इसे हम बाद में डालेंगे। तो दाल को मैंने निकाल लिया और उसी कढ़ाई को मैंने फिर से लिया है बनाने के लिए। अब यहाँ एक प्लेट ले लेंगे और इसमें हम निकालेंगे थोड़े से गरम मसाले। तो गरम मसाले में निकालेंगे थोड़ा सा दालचीनी, एक बड़ी इलायची लेंगे, दो छोटी इलायची लेंगे, लौंग लेंगे तीन चार और गोल मिर्च लेंगे। तो इतना हमें लेना है फ्रेंड्स खड़े मसाले में, और इसे हमें दरदरा सा कूट लेना है। जो ओखली होती है ना कूटने वाली, बस उसी में डाल के आप कूट सकते हैं, या फिर आप मिक्सी जार में भी, तो मिक्सी जार में इतना थोड़ा सा चलाते नहीं बनेगा तो आप उसे कूट सकते हैं। तो आराम से दरदरा सा कूट जाता है। तो ये देखिए मैंने कूट लिया, इस तरह से हमें कूटना है इसे। अब चलिए क्या करेंगे फ्रेंड्स कि गैस ऑन करेंगे और एक कढ़ाई चढ़ाएंगे। तो यहाँ मैंने कढ़ाई चढ़ा दी। अब यहाँ डाला मैंने सरसों का तेल। तो सरसों का तेल मैंने यहाँ दो बड़े चम्मच डाला। तेल जैसे ही गर्म हो गया तो इसमें डाल देंगे थोड़ा सा मेथी, थोड़ा सा जीरा, आप मात्रा देखते जाइएगा। इन सबको थोड़ा सा भून जाने देंगे और जैसे ये भून जाएगा ना तो जो बारीक कटा हुआ प्याज है उसे ऐड कर देना है। और इसे हम लगातार चलाते हुए पहले प्याज को हम भून लेंगे। जब प्याज थोड़ा सा भून जाए ना तो इसके बाद इसमें हम जो लहसुन अदरक को कद्दूकस करके रखे हैं उसे डाल देंगे, ताकि प्याज के साथ वो भी भून जाए और उसका कच्चापन ना रहे। तो ये दोनों को मैंने डाल दिया, हरी मिर्च भी डाल दिया। हरी मिर्च थोड़ा बाद में ही डालिएगा, स्टार्टिंग में एकदम मत डालिएगा, नहीं तो मिर्च जो है ना वो जल जाती है। तो मिर्च डाल दिया और इसके बाद इसे हम लगातार चलाते हुए भून लेंगे। जब ये सब भून जाए तो क्या करना है कि जो टमाटर लिया है हमने छोटे आकार में जो काटा है एक कटोरी में, उस टमाटर को हम डाल देंगे इसमें। और टमाटर को डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसके बाद इसमें हम नमक और सारे मसाले डाल देंगे। तो मसाले मैं आपको दिखाती जाऊंगी कि मैं क्या-क्या यहाँ ऐड कर रही हूँ, तो आप देख लीजिएगा। तो नमक स्वाद के अनुसार डालना है, क्योंकि जो दाल वाला पानी है ना उसमें भी हमने नमक ऐड करी है। तो नमक डाल दिया और इसके बाद इसमें डालेंगे मसाले। तो आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच डालेंगे इसमें धनिया पाउडर, आपको मैं बताती जा रही हूँ। एक चम्मच इसमें डालेंगे गरम मसाला। तो गरम मसाला आपके पास जो हो आप डाल सकते हैं, मैं यहाँ एवरेस्ट का गरम मसाला डाल रही हूँ। एक चम्मच डालेंगे लाल मिर्च तीखी वाली। तो मिर्च आप अपने अनुसार मतलब ऐड कीजिएगा आपको जितना तीखा पसंद हो, क्योंकि हरी मिर्च भी मैंने यहाँ डाली है। कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे कलर के लिए एक चम्मच। और सबको डाल के हमें एकदम अच्छे से भून लेना है टमाटर के सॉफ्ट होते तक। तो मसाले को एकदम अच्छे से भूनना है। मसाले भून गए, टमाटर भी सॉफ्ट हो गया। अब यहाँ डाल देंगे हम दाल, जो चना दाल हमने निकाल के रखा है ना, इसे डाल के इसे हम अच्छे से मसाले में पहले मिक्स कर लेंगे और इसे लगातार चलाते हुए एक से दो मिनट हम भून लेंगे। और जैसे ये थोड़ा सा भून जाए ना, तो इसमें जो पालक है उसे हमें डाल देना है। जो पालक हमने पीस के रखा हुआ है इसे डाल देंगे और इसे डाल के एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद में जो पालक वाला पानी है और जो दाल वाला पानी है, दोनों पानी को हमें इसमें डाल देना है। क्योंकि पालक वाला जो पानी आप फेंक देंगे ना, तो फिर सारे विटामिन्स तो फिर इस मतलब इसमें आएंगे नहीं, इसलिए पालक वाला पानी इसमें हमें ऐड करना है। तो सबको अच्छे से मिक्स कर दिया। अब पानी डाल देंगे। तो इसीलिए पानी जो है आप थोड़ा-थोड़ा डालिएगा ताकि वेस्ट ना हो। तो सब पानी को डालने के बाद में इसे कवर करके हम पकने देंगे। तो ये पालक वाला पानी है, इसे भी डाल दिया और इसे हम थोड़ा सा पकने देंगे गाढ़ा होते तक। तो जल्दी से ये फटाफट से गाढ़ा हो जाता है, टाइम नहीं लगता। और जो दरदरा कूट के मतलब मसाला रखा था ना, गरम मसाला, उसे डाल देंगे। ये तो इससे क्या होता है ना कि बहुत अच्छी खुशबू आती है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। बीच बीच में ऐसे चलाते रहना है। तो आप देख रहे होंगे कलर देखिए इसका, और पहले से ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है। तो आपको ना जितना मतलब सूखा रखना हो, पतला रखना हो, अपने अनुसार आप एडजस्ट कर सकते हैं। धनिया पत्ती डाल देंगे जैसे ही थोड़ा सा गाढ़ा होगा तो। और इसे हम लगातार चलाते रहेंगे ताकि कढ़ाई में नीचे लगे नहीं। तो ये देखिए पहले से काफ़ी ये गाढ़ा हो गया। अब एक साइड मैंने बर्नर के ऊपर उसे चढ़ा दिया और इधर हम तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तो तड़के के लिए मैंने एक चम्मच डाला घी। अगर आप घी नहीं खाते तो इसके जगह आप तेल यूज़ कर लीजिएगा। यहाँ डाल दिया जीरा, दो लाल मिर्च, थोड़ा सा डाला यहाँ हींग, तो इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। हींग ज़रूर डालिएगा। और इन सबको हम थोड़ा सा पहले भूनने देंगे और इसके बाद ना इसमें हम डालेंगे प्याज जो हमने लंबे आकार में काट के रखा है, लहसुन, अदरक, ये सबको हमें डाल के अच्छे से भूनना है। तो डार्क कलर करना है क्योंकि तड़का हम लगा रहे हैं, तो इसके लिए प्याज को ना एकदम ब्राउन होते तक हमें इस पहले भून लेना है। और उसके बाद इस तड़के को हमें जो पालक वाला, पालक दाल वाला जो साग बना है ना, उसके ऊपर हमें इस तड़के को डाल देना है। तो ये ना एकदम तड़के वाला daal palak आपका बनकर तैयार होगा।
प्याज जैसे ही भून जाए उसके बाद इसमें ना टमाटर डाल देंगे और टमाटर को हमें सॉफ्ट नहीं करना है, टमाटर खड़े खड़े रहने चाहिए। तो थोड़ा सा भूनने के बाद में इस तड़के को फटाफट से हम पालक के ऊपर डाल देंगे और ये एकदम से ढाबा स्टाइल आपका daal palak बनकर तैयार हो जाएगा। आप इसे रोटी के साथ खाइए, चावल के साथ खाइए। चावल के साथ तो आपको दाल की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी फ्रेंड्स, इतनी अच्छी लगती है ये खाने में। गैस को मैंने बंद कर दिया और ये देखिए पालक भी हमारा काफ़ी गाढ़ा हो गया। तो इतना ही रखेंगे हम, इससे ज़्यादा सूखा नहीं करेंगे क्योंकि ये रेसिपी ना इसी टाइप की अच्छी लगती है। अब इसके ऊपर गर्मा गर्म जो तड़का है उसे हमें डाल देना है और आप देख रहे होंगे ये हमारा daal palak बनकर झटपट से तैयार हो गया। तो अगर इस तरह से आप कभी नहीं बनाए हैं तो आप ज़रूर बनाइएगा। अभी पालक काफ़ी मार्केट में मिल रहे हैं तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप बनाएंगे तभी आपको पता चल पाएगा फ्रेंड्स कि ये कितनी अच्छी लगती है। तड़का डालने के बाद थोड़ी देर ढक कर छोड़ दीजिएगा और उसके बाद सर्व करते समय आप इसे मिक्स कर दीजिएगा। तो मुझे तो मिक्स करने का मन नहीं हो रहा है, इसलिए मैं इसे मिक्स नहीं कर रही हूँ। सर्व करते समय इसे मैं मिक्स कर दूँगी। तो ये आपको पास से दिखा रही हूँ। ये देखिए कितना अच्छा हमारा daal palak जो है बनकर तैयार हो गया। तो I hope आपको ज़रूर पसंद आएगा। और अगर आज की ये palak ki recipe पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल इधर उधर मत जाइएगा फ्रेंड्स। तो ये देखिए कलर देखिए, और जो हमने लाल मिर्च डाला है ना ऊपर से, तो देखने में ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो आप इसे सर्व करते समय मिक्स करके सर्व कीजिएगा। तो दो जोड़ी हमने पालक ली थी और इतना हमारा daal palak बनकर तैयार हो गया। इतने में आराम से आप छः सात लोगों को खाना खिला सकते हैं। ये गर्मा गर्म सूखी रोटी के साथ भी काफ़ी अच्छी लगती है फ्रेंड्स। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको पसंद आई कि नहीं आई। तो चलिए फिर मुलाकात होगी फ्रेंड्स एक अच्छी सी शानदार रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में।